विजनौर से हैं, शशी जी स्वागत है आपका जी मैंदम जी नमस्कार मैं जैहिन, शशी जी आपका स्वागत है शर ये पूछना था, मैंने पहले भी आपका पूछा का देख बोच्टी के लिए तो आठ साल की है, नवर में चल रही है उसे मुझा सिआका से खापते हैं शर रखिंग कती Bilmate थीक है ठीक है एक घट ही arta नुस्का उसे देखें कर देख लें बच्ची को चोटी बच्ची है यह जो मैथी का दाना तो आप जानते ही मैथी साबुत जो होती है इसको पौडर बना ले और एक चुटकी यह दो चुटकी मैथी का पौडर एक गिलास पानी में उबा ले और उसमें एक चुटकी या आधा चुटकी खाने का सोड़ा में लाकते हैं तो इसको मिक्स करके गरम पानी में और पच्ची से कहां इसे चाय की तरह पी ले थोड़ा गरम हो जो उसको पी सगे रोजाना एक बार पिला दिया करें मुमकिन है के बच्चे को फाइदा होना मुमकिन है जी रामपुर से जुड़ गए है अगले कॉलर स्वागत है आपका आपका नाम क्या है थुरेंदर कुमार जी आपका सवाल मेरी मेचेट को एक्चलियमे सुखी खालेश हाईद हो जागा है सुखी खालेश खुजली खुजली कहरे है था खालेश हाई जी तबच्चलिया है अच्छा देखिए, ये जो अलसी आती ना, अलसी तो सभी जानते हैं, यूपी वाले चाहे रामपुर के हों, चाहे बुलंचेर के हों, अलसी तो सभी जानते हैं, अलसी खरीदें और उसे साफ कर लें, क्योंकि अंकर अंकर बहुत मिला दिते हैं, दो तीन सो ग्राम अलसी ले पौडर बना के रखे हलका सा भून कर ज्यादा नहीं भूनना और एक आता है नमक जैतून नमक जैतून ये असली नमक लें जो देखने में नमक जैसा होता है लेकिन नमकी नहीं होता एक चुटकी नमक जैतून और एक चुटकी खाने का सोड़ा जो आपके किचन में मौजू अजल सिखाएं और यह पानी जो नमक जैतून और यह खाने का सोड़े का पानी है यह दो गिलास पिला दे एक बार पिलाना काफी होता है किसी किशी को दो बार भी लगता है बसे एक बार दिया करें आपकी पत्नी को फाइदा होना मुमखिन है डिली से नेहा जी जुड़ आपका है हकीम जी मेरे दातों में चला मसूड में खून वगर आता है काफी दिन पे अच्छा ठीक है कितनी उमर है आपकी वो ही पच्ची पच्चीस उमर है जी अच्छा दिखिए ज्यादा तर जिन को इस तरह का रोग होता है उन में पाई रिया कहलाता है और उन में खून की कमी होती है तो एक तो मल्टी विटामिस रोज़ाना एक ले लिया करें ऐलोपैती ही ले लिया करें काफी अच्छा होता है और एक यह है कि यह है कि जो खाने का सोड़ा है एक चुटकी ले और अपनी हथे लिपे रख लें और ये राई का यानि सर्सों का तेल है एक या दो ड्रॉप इसमें ऐसे मिक्स करें और ऐसे अपने दाटों पर ऐसे रप करें मालिश करते रहें हलके हलके ऐसे लेकर और जो गंदगी आए तो वो आप जो लार आती है उसे ऐसे मूलेट काके तुक सकते हैं ये रोजाना एक बार रात को सोते समय किया करें और याद रखें कि कुल्ला नहीं करना आप थूक कितना भी दें लार को लेकिन कुल्ला किये बगएर आप सो जाएं ये आप कुछ दिन करेंगे तो आपको फाइदा होना उमकिन है महराश्चर से हैं शाहीन अगली कॉलर स्वागत है आपका नमस्कार मैं हकीन साहर से बात करनी है शाहीन मैं हाजीन हुँ बताई क्या सवाल है सलाम अलेकुम धाल flooding है निहार मुझ है और उसके साथ रजास पाने में और ऊपर और लो गरास पानी है तो बारा से तेरा दिन तक के ये खुराक उनी दी है तो मैं आपसे जानना चाती हुँ रखेंब हैं आ। किट्वी की पत्री है वो बाहर आ गई है या किट्नी में ही है हमें कोई जाच प्गीर करवानी चाहिए क्या करवाना चाहिए इसके लिए मुझे कुछ बताए हकी साब ये बताई टकलीफ गई उनकी है अभी हलो टकलीफ उनकी खतम हो या अभी वाजूद है? अच्छा. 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 नीबू, पानी. वो जैतुन के नमक के पानी में, नीबू नहीं मिलाया. तो ये गलत किया. उसमें नीबू मिलाकर देना चाहिए. ताके पत्री. गूलर के पत्ते वाले नुस्खे में तो जादा काम करता है मेरी दूआ है कि उनकी पत्री निकल गई होनी चाहिए क्योंकि ये दुनिया के अच्छे नुस्खों में माना जाता है और पिर आप जैसी बेटी दूआ करेगी और हम भी दूआ करेंगे तो उनको फाइदा होना चाहिए और लेकि ये सब चीजे जाच से ही पता चलेंगी लेकिन अगर पैरों पर सूजन अभी भी है या दीखती है या लगती है ये दो चीजे अलग होती है सूजन का मतलब है हम अगर पैर पर ऐसे उली गाड़ें उसकी गोश्ट के उसमें और ऐसे छोड़ें तो अगर गड़ा रह जाता है तो सूजन है और एकड़ उपर को आ जाती है गोश्ट तो सूजन नहीं है बार पैरों पर सूजन अच्छा नहीं है दर्द के साथ साथ चली जानी चाहिए अलसी का नुसका लंबे अर्से तक भी ले सकते है लेकिन बगएर जान्च के हम कोई कह नहीं सकते कि इतने वसूख से इतने जिम्मदारी से कि उनको वो निकल चुका है जान्च में तो आपको लिखकर ही दे देता है कि उनको फाइदा होता है और ये अच्छे नुसके में बताता हूँ दावा कुछ नहीं करता है इस से लोगों को फाइदा होते हुए देखा गया है दूआ भी करेंगा आप भी दूआ करें नुसका देते रहें और मजबूत हो जानी चाहिए उनकी किड़नी हकीम साब इन्होंने कहा है कि यूरिन में स्मेल आती है हाँ देखे कुछ पिशाब इनका रुक कर आता है सड़ कर आता है इंफेक्शन है इंफेक्शन चला जाना चाहिए था अभी तक क्या वज़ा है क्यों नहीं जाता है किड़नी की गंदगी टेस्ट होती है किड़नी का फंक्शन टेस्ट होता है किड़नी की तंदुरुस्ती टेस्ट होती है वो सब चांच कराकर ही पता चलता है जी दैरादून से हैं कावेरी जी स्वागत है आपका स्वागत थे कावेरी जी का स्वागत थे कैसे हैं बहुत दिनों बाद बात हो रही है आप से आप ठीक है जी आप बताइए आप ठीक है कल तो आपकी आवाद में बहुत वीटनेस लगरी थी पूछने की जुरत में कि आपकर ठीक नहीं थे आज आप ठीक हैं बेटर हैं हाँ मैं गाउं से होकर आया हूँ बड़ा सुस्त चल रहा हूँ लेकिन आप से बात होते ही मैं एक्टिव हो जाओं आप कुछ रही है और इतने लोग आपको चाहते हैं इतने सारे व्यूएर्स हैं कि लिस्ट बनाने से आप नाम भी लिखनी पाएंगे शायद लेकिन बात लंदी हो जाए मेरे पास अप्रिशेशन के वर्ट में आपके लिए बहुत कारीश करूंगी क्योंकि मेरे परिवार में इस तिक को पाइड़ा हुआ है पहले में सीट बैस कॉल देना जाहूंगी हाला कि वहने बता रखा है मेरे हजमें से बच्पन से शायद ब लेहरे में वह शांती है कि बस मन्फुष हो जाता है सुनिके बहुत ससली होती है इतना ज्यादा पीस्पुल ताउन रहती है आपकी आपकी अवाज बहुत अच्छी लगती है बहुत शांती से बताते हैं बहुत बैलन्स के साथ कि ये तो एक अलगी बात है और सभी लेकिन समय निकल जाए इससे पहले मैं ये कहना चाहूँ ही कि मेरे हज्में को कीटबेग पॉल में बच्पन से नजला था मैं इतनी खुछ हूँ कि उनको खुनी बवासी और बच्पन से नजला दोनों में फाइदा हुआ है वन एंड़ हाफ मन्से मैंने उनको दिया है बन अब बहुत वाइदा है 50 more than 50 percent and only one and a half month में और खुनी बवासी में खुन आना बंद हो गया है जो आपने कच्था सफेज अलसी लाजवंती और गौन मरिंगा बताया था वो मैंने बना के दिया तो उससे बहुत आराम है बहुत अच्छा फील कर रहे हैं इवन जतुन का सिर् जर्द रहता है जैसे तो सभी में फायदा हो रहा है overall secondly मेरे बेटे को मेरी आवाज जा रही है आपतर बहुत अच्छी आ रही है बहुत प्यारी है और मेरे बेटे को दूसरे नमबर मेरे बेटे को फायदा हुआ है तीस साल का बेटा है उसको भी अस्क्रमा की शिकायत हो ग अच्छी मेरे बेटे के लिए वह ले रहा है पहले से कम है पहलने जाता है और थर्डी मुझे कितने फायदे ही है बहुत सारी चार प्रॉब्लम की यूटी आ इंसेक्शन था दो साल से और यूटी आ इंसेक्शन की वज़े से मुझे च्छे मही में 2021 में फीवर रहा कंटिन में फिर पता चला सी यूटी आई इंसेक्शन है और इसकी वज़े से फीवर आ रहा है इवन कंटी में भी मुझे शे मी में रहा और इस काल भी मार्स तक रहा अप्रिल में से मैंने आप ता नुसका चूल किया मुझे पता ही नहीं था आप टीवी पर आते हैं मेरे अंजमन इसकी बताई थी अल्टी का पाउडर भून के और उसमें नमस जैतून एक चुटकी पानी में डालकर वही लिया मैंने उसी किसे इतना अराम हुआ था मेरी सर में कुझ लिए होई थी वो भी चली गई और यूटी आई इंसेक्शन में यूरिन अभी भी थोड़ा सा कलर पानी में डालके लिया था और मैं एक चीज आप से तूशन जाहूंगी कि मैंने गुंस्या तो ले ही रही हूँ मेरे घुत्नों में बारा साल से बैब था इतनी ज्यादा प्रॉब्लम थी समय नहीं खरा परूँगी क्योंकि बहुत हरी प्रॉब्लम थी प्यार में इतना ख और जयतुनता सिरका भी ले रही हूं लेकिन तर में इक्यीज आपसे बताना चाहूँगी कि जयतुनता सिर्का चौँगी क्योंकि हम ले थासन घाते है तो हनाकि मैंने अवर N took मैंने स्टार्ण कर दिया है दबाई में डालका शूरू में मैंने प्योड लिया आसे ही तो मे कि जानना चाहूंगी है, क्योरिसिटी है, खला कि अपने उसमें अग्रस नीवू लेसन मिलाया है कि शायद और अज़ादा फायदा करेगा बेटे को भी कोल्टेस्टोल है मुझे भी हुँ. रिवर्फ है कि मेरे तल्वे से ओड़ी सारी ले रहती हुए बहुत साल हो गए वह इतनी च्थितनी हो गई हैं इसे वजय से हुए, इसलेग निगूट से हुए मैं जयतुन का सिरकाई ले रही थी, जय वहल फे ले ले रही थी और बहुत आर्ण मरीगा भी ले ले वा जी जी एक है कि जो स्क्रीन होती है ना मेरे बेटे कुछ प्रॉबलम में नीचे प्थलियों के नीचे बाही तरफ हाँ ये इस जगह हाँ लेफ साइड लेफ साइड है ऐसा क्यों है क्या हो सकता है और कल्मी शोरा के क्या काम में आता है एक बार आपने किसी को बताया था एक चुटकी तो वो ये धाना साओंगी और भी कुशन है बटाज नहीं क्योंकि बहुत सारे पिशन्स होंगे बहुत सारे लोग आपसे मिलने के लिए आफिर होंगे प्राइड आपकी बात्चीत से तो मैं शुरू से पहली कॉल से बहुत इंप्रेस रहा और आज तो आपने हदी कर दी कहां से जिकर करें और कहां तुम्हारी बात को हम किस तरहां से आहम करें क्या अंदाज है आपके बात करने का एक लफ उतर जाता है दिमाग में वक्त बहुत कम है इसलिए कम बात करूँआ मुझे सवाल इनकी याद दिले हैं कलमी शौरा किस कम आता है कलमी शौरा नुस्खों के साथ इस्तिमाल आता है छे साथ चीजों के साथ दिए ये कलमी शौरा एक चुटकी धनिया आदा चमच और जीरा दो गिराम और एक आती है एक आती है उसे कहते है एकाती है सौफ वो दो चमच इसे उबाल कर पिया जाए तो पेट की समच्चाएं हल होती है और क्या सवाल है बेटे को लेके हैं लेट साथ पसलियों के नीचे थोड़ा प्रॉब्लम महसूस करते हैं इनकी बेटे चीक है स्प्रीन की आप बात करें दे इस तरफ होती है और कभी हमारा लीवर मतासिर होता है इंप्रेस होता है तो हमारे लीवर का एक हिस्सा इस तरफ को होता है बाकि पूरा लीवर इदर होता है स्प्रीन इदर होती है तो अगर लीवर में सूजन आ जाए तो वो यह हिस्सा स्प्रीन सूज जाती है और फिर अच्छे से काम नहीं करती है तिली जिसे कहते हैं तो इसके लिए वो आप दे सकते हैं नमक सेतुन और दे ही रहे हैं तो धीरे धीरे वो अपनी जगा पर आना बैथर है नहीं तो यहां एक हलकी स हो सकता है तो यह आपने देते रहें और उनको फाइदा मुम्किन है